आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि Catholics और protestants में क्या फ़र्क है, क्या अंतर है। What are the differences between the Catholics and the Protestants. तो मसीह में आप सभी भाई बहनों को जय मसीह के एक बार फिर से स्वागत है आप सबका एक और नए वीडियो के साथ। अब इस वीडियो में आगे जाने से पहले आइए हम थोड़ी सी नज़र डालते हैं क्रिश्चियन, क्रिश्चियनिटी के इतिहास के ऊपर। जब भी हम रेफॉर्मेशन का नाम सुनते हैं तो हमारे दिमाग में मार्टिन लूथर ही आते हैं, लेकिन मार्टिन लूथर से पहले भी जो आग जलाई थी उनमें से पहले नाम शामिल होता है जॉन वाइक्लिफ का। अब जॉन वाइक्लिफ जो थे वो चाहते थे कि जो बाइबल है वो सिर्फ क्लर्जी मैन, जो प्रीस्ट हैं, सिर्फ उन्हीं के हाथ में ही नहीं वरन हर एक क्रिश्चियन के हाथ में होनी चाहिए। लेकिन कैथोलिक चर्च को ये नामंजूर था, इसलिए उन्होंने जॉन वाइक्लिफ को मरवा दिया, उसे ख़त्म करवा दिया। इसकी पूरी डिटेल आप जान सकते हैं, वीडियो आप देख सकते हैं। इसके बाद जॉन हस आए, जॉन हस के साथ भी सेम वही हुआ। फिर एंट्री होती है मार्टिन लूथर की। मार्टिन लूथर, मार्टिन लूथर कोई प्रोटेस्टेंट नहीं थे, मार्टिन लूथर कोई बैप्टिस्ट या कोई और डिनोमिनेशन से नहीं थे। मार्टिन लूथर एक कैथोलिक प्रीस्ट थे। और मार्टिन लूथर जब अपनी बाइबल को ध्यान से पढ़ने लगे रोमियो की किताब से, तो उन्हें पता चला कि हमारी कलीसिया में कुछ तो गड़बड़ी है। सो, जब उन्होंने कोशिश की कि हमें अपने चर्च को, हमारी शिक्षा को रिफॉर्म करना चाहिए, इसे थोड़ा बदलना चाहिए, जहां गलत है हम, हमें वहां पर सही होना चाहिए, तो इन्होंने आ, कोशिश करी चर्च को रिफॉर्म करने की। लेकिन फिर से कैथोलिक चर्च को यह नामंजूर था और उन्होंने मार्टिन लूथर को एक हेरेटिक बता दिया कि यह इसकी जो शिक्षा है बाइबल के बाहर है। सो, यहीं पर स्टार्ट होती है, जो स्टार्ट होता है रेफॉर्मेशन का या प्रोटेस्ट का। प्रोटेस्ट मतलब विरोध करना। तो मार्टिन लूथर ने जो अपने चर्च था, वो कैथोलिक प्रीस्ट था खुद, उसने अपने चर्च का विरोध किया और कहा कि नहीं, हम कुछ जगहों पर गलत हैं, हमारी कुछ शिक्षाएं गलत हैं, बाइबल के आधार पर नहीं हैं, इसलिए हमें अपनी चर्च को, अपनी शिक्षाओं को रिफॉर्म करने की ज़रूरत है। लेकिन उसके साथ भी वही होने वाला था जो जॉन वाइक्लिफ के साथ हुआ, जो जॉन हस के साथ हुआ, लेकिन वो कैसे भी करके वहाँ से बच निकला। इसके मार्टिन लूथर के ऊपर भी हमने बहुत ही बढ़िया एक डिटेल वीडियो बनाई हुई है कि रिफॉर्मेशन क्या था, मार्टिन लूथर कौन थे, कैसे क्या सब हुआ, वो वीडियो भी देख सकते हैं अगर आप इसे अच्छी तरह से बारीकी से समझना चाहते हैं। तो ये था एक टर्निंग पॉइंट मार्टिन लूथर के बाद, और तभी शुरुआत होती है प्रोटेस्टेंट चर्च की। प्रोटेस्टेंट मतलब जो कैथोलिक चर्च के खिलाफ में था। सो, अभी शुरुआत होती है हमारी वीडियो की। ओके, वीडियो में जो हमारे एग्रीमेंट्स हैं, सबसे पहले हम उसके बारे में जानते हैं कि क्या चीज़ें हैं जिनके ऊपर हम protestants और जो Catholics हैं वो सहमत हैं। तो पहली बात, हम सहमत हैं वन गॉड के ऊपर कि there is only one God, कि एक ही खुदा है। Catholics भी मानते हैं, प्रोटेस्टेंट भी मानते हैं कि एक ही खुदा है। दूसरा कि Jesus is the son of God, कि यीशु खुदा का बेटा है। Catholics भी मानते हैं, प्रोटेस्टेंट भी मानते हैं। तीसरा, Trinity, the belief in Trinity, कि परमेश्वर त्रिएक है, इस बात को कैथोलिक भी मानते हैं और प्रोटेस्टेंट भी मानते हैं। और चौथी बात जिसके ऊपर हम सहमत होते हैं वो है eternal damnation and eternal life, कि मृत्यु के बाद एक अनंत विनाश है और एक तरफ अनंत जिंदगी है। तो ये हैं चार पॉइंट जिनके ऊपर हम क्रिश्चियंस यानी protestants और Catholics एग्री करते हैं, सहमत होते हैं। दूसरा, अब हम शुरू करते हैं डिसएग्रीमेंट्स को, कि कौन सी वो चीज़ें हैं जिनके ऊपर हम सहमत नहीं हैं। तो सबसे पहले साल्वेशन। अब बहुत ही बड़ा डिफरेंस है Catholics के बीच में और protestants के बीच में साल्वेशन यानी उद्धार यानी मुक्ति को लेकर। अब protestants क्या बिलीव करते हैं कि we are saved by grace through faith in Christ alone, that's it, and you, uh, you put your faith in Christ, you enter the heaven. कि हम, हम उद्धार पाते हैं प्रभु यीशु के, परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा, प्रभु यीशु के ऊपर विश्वास करके, यानी विश्वास करके अनुग्रह के ही द्वारा हमारा उद्धार होता है, जैसे लिखा हुआ है इफिसियों अध्याय दो वचन आठ में। तो ये है protestants का बिलीफ। इसलिए जब हम, अ, वचन में जाते हैं, अ, रोमियो अध्याय तीन वचन अट्ठाईस में, यहाँ पर भी इस-, ऐसे ही कुछ लिखा है कि इसलिए हम इस परिणाम पर पहुँचते हैं कि मनुष्य व्यवस्था के कामों के बिना, मनुष्य व्यवस्था के कामों के बिना विश्वास के द्वारा धर्मी ठहरता है। रोमियो अध्याय तीन वचन अट्ठाईस। फिर रोमियो अध्याय चार वचन छह में लिखा है कि जिसे परमेश्वर बिना कामों के, विदाउट एनी वर्क्स, धर्मी ठहराता है, बिना कामों के धर्मी ठहराता है। तो सिंपल सी बात कि प्रोटेस्टेंट मानते हैं कि हम परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा प्रभु यीशु के ऊपर विश्वास करने के द्वारा बन-, बचाए जाते हैं विदाउट एनी वर्क्स, बिना किसी काम के। लेकिन एक बात को मैं यहां पर क्लियर करना चाहता हूं कि जो गुड वर्क्स हैं वो क्या है। लोग इसको लेकर अक्सर कंफ्यूज होते हैं। So good works are the fruits of salvation, जैसे कि मैं पहले भी कई बार बता चुका हूं, but not the cause and requirement for the salvation. जो अच्छे भले काम हम करते हैं, जो अच्छे काम करते हैं, जो भी हम करते हैं मसीह में आकर, ये एक फल है कि हमने उद्धार पा लिया है, मसीह को जान लिया है, लेकिन ये रिक्वायरमेंट या कारण नहीं है कि हम ये सब करके उद्धार को पाएंगे। अब दूसरी तरफ कैथोलिक, कैथोलिक क्या बिलीव करते हैं? यस, कैथोलिक ये जरूर मानते हैं कि हमें प्रभु यीशु के ऊपर विश्वास करना चाहिए उद्धार को पाने के लिए, लेकिन साथ-साथ आपको काम भी करने पड़ेंगे उद्धार को पाने के लिए। Jesus plus works. अब ये काम क्या है? बहुत से काम हैं, जैसे कि बैप्टिज्म लेना, यूखरिस्ट यानी, अ, प्रभु भोज में शामिल होना, अच्छे काम करना, लोगों का भला करना। तो ये सारे काम मिलके हमारे उद्धार का एक कारण बनते हैं। जबकि प्रोटेस्टेंट मानते हैं कि ये सब बाद में आता है, पहले हम विश्वास करते हैं प्रभु यीशु के, अ, ऊपर और फिर परमेश्वर अनुग्रह करता है और हम निजात पाते हैं, हम धर्मी सिद्ध हो जाते हैं और फिर हम अच्छे काम करते हैं as a fruit of salvation. तो ये है सबसे पहला पॉइंट कि हमारा जो साल्वेशन है उसको लेकर बहुत बड़ा डिफरेंस है। एक तरफ, अ, प्रोटेस्टेंट जो मानते हैं कि ग्रेस थ्रू फेथ अलोन, और दूसरी तरफ Catholics हैं जो मानते हैं कि जीसस प्लस वर्क्स। Now अब डिसएग्रीमेंट नंबर टू, जो दूसरी असहमति है वो ये है कि प्रोटेस्टेंट बिलीव करते हैं Bible is the final authority विश्वास और प्रैक्टिस के लिए। तो दूसरा डिफरेंस है बाइबल को लेकर। जो प्रोटेस्टेंट है वो ये मानते हैं कि बाइबल ही हमारी एक आखिरी, एक फाइनल अथॉरिटी है विश्वास के लिए कि हमें क्या विश्वास करना और प्रैक्टिस के लिए कि क्या प्रैक्टिस करना है। विश्वास यानी फेथ मीनिंग कि मसीही होते हुए हमारा विश्वास क्या है, हम किन चीज़ों को मानते हैं और हम क्या मानते हैं, और प्रैक्टिस मीनिंग कि मसीह होते हुए हमें अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारनी चाहिए। दूसरे शब्दों में कहें तो हमारे विश्वास और मसीही ज़िंदगी का बेस यानी आधार कोई और किताब, कोई और पर्सनल रेवलेशन, कोई और इंसान नहीं है, वरन सिर्फ और सिर्फ पवित्र बाइबल है। अब दूसरी तरफ Catholics, कैथोलिक बाइबल को तो जरूर मानते हैं कि yes we have to believe in Bible, लेकिन वह अपने चर्च को, पॉप को और बहुत से जो ट्रेडिशन है, जो रीति रिवाज हैं, उनको भी अपने विश्वास और प्रैक्टिस का आधार मानते हैं। कैथोलिक पॉप को और ट्रेडिशन को एक समान मानते हैं बाइबल के। मतलब कि अगर पॉप ने कुछ कह दिया तो इसे मना नहीं किया जा सकता है, इसे मानना ही पड़ेगा जैसे हम पवित्र बाइबल को मानते हैं। तो ये लोग मानते हैं कि, अ, कैथोलिक चर्च, पॉप, ट्रेडिशन और Bible, they are on the same level. और दूसरी तरफ प्रोटेस्टेंट है जो मानते हैं कि Bible is the final authority for everything. अगर कुछ भी बाइबल के खिलाफ जाता है, विरोध में जाता है, तो वो गलत हो सकता है, लेकिन बाइबल एकदम सही है। ये था दूसरा डिफरेंस। अब तीसरा, अप्रोच टू गॉड, कि हम परमेश्वर को, आ, कैसे पाते हैं, परमेश्वर के पास कैसे पहुंचते हैं, परमेश्वर के सामने कैसे जाते हैं। हमें किसी प्रीस्ट या किसी और इंसान के पास जाने की ज़रूरत नहीं है परमेश्वर से कुछ मांगने के लिए या परमेश्वर से बात करने के लिए। ये बिलीफ है protestants का कि हमें किसी इंसान के पास जाने की ज़रूरत नहीं है अगर हम परमेश्वर से बात करना चाहते हैं, अगर हम परमेश्वर से कुछ मांगना चाहते हैं। अब यस, हम अपने प्रेयर रिक्वेस्ट शेयर कर सकते हैं हमारे दूसरे विश्वासी भाई बहनों के साथ, पास्टर्स के साथ, लेकिन अगर हम ना भी करें, अगर हम अपने प्रेयर रिक्वेस्ट दूसरों को ना भी बताएं, तो भी हम खुद डायरेक्ट परमेश्वर के साथ बैठ सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं, उनके सामने प्रेयर कर सकते हैं। वचन में लिखा है इब्रानियों अध्याय चार वचन सोलह, इसलिए आओ हम अनुग्रह के सिंहासन के निकट साहस बांध कर चलें। इंग्लिश में अगर आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि उसका मतलब हो रहा है कि साहस साहस बांध कर आएं, परमेश्वर के अनुग्रह के सामने साहस बांध कर आएं कि हम पर दया की जाए और वह अनुग्रह पाए जो आवश्यकता के समय हमारी सहायता करता है। फिर आगे लिखा है यूहन्ना अध्याय चौदह वचन तेरह में प्रभु यीशु यहां पर बात कर रहे हैं अपने चेलों के साथ, अपने मानने वालों के साथ, उसके पीछे चलने वालों के साथ। तो वह कहते हैं कि जो कुछ तुम मेरे नाम से मांगोगे जो कुछ तुम मेरे नाम से मांगोगे वही मैं करूंगा कि पुत्र के द्वारा पिता की महिमा हो। फिर आगे प्रभु यीशु यूहन्ना 16 वचन 23 में कहते हैं कि मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि यदि पिता से कुछ मांगोगे, सीधा प्रभु यीशु कह रहे हैं कि तुम पिता से मांग सकते हो, यदि तुम पिता से, पिता से कुछ मांगोगे तो वह मेरे नाम से तुम्हें देगा। तो प्रभु यीशु इस बात को क्लियर कर रहे हैं कि आप सीधा पिता के पास जा सकते हैं, आप सीधा पिता से कुछ मांग सकते हैं। और इसका सबसे बड़ा प्रूफ ये है कि जब प्रभु यीशु क्रूस पर कुर्बान हुए तो उस वक्त जो ज्यूइश टेम्पल था और उसमें जो पर्दा लगा होता था, जो कर्टन होता था, वो दो हिस्सों में फट गया था। अब इसका क्या मतलब है? अब इसका मतलब ये है कि यहूदियों का जो टेम्पल होता था उसे तीन हिस्सों में बांटा गया था और एक जो सबसे महत्वपूर्ण, जो सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा था वो था अति पवित्र स्थान, द मोस्ट होली प्लेस। अब ये जो प्लेस थी, ये जो स्थान था, इसमें सिर्फ एक याजक साल में एक ही बार जा सकता था, उसके लिए भी उसे बहुत ज़्यादा तैयारियां करनी पड़ती थी। अब वो जाता था साल में सिर्फ एक बार लोगों के गुनाहों का, पापों का जो कुर्बानियां होती थी उसके लहू को लेकर, और वो लोगों का कुफारा लेकर आता था। नाउ अब ये जो कर्टन था अति पवित्र स्थान का, प्रभु यीशु की मृत्यु के वक्त ये फट गया। इसका मतलब ये है कि अब हर कोई अपने गुनाहों को, अपने पापों को लेकर पवित्र, अति पवित्र स्थान में यानी पिता के सामने खुद आ सकता है और अपने गुनाहों से अपना कफारा ले सकता है, माफ़ी मांग सकता है, प्रायश्चित कर सकता है प्रभु यीशु के लहू के द्वारा, किसी मेमने या किसी बछड़े के लहू के द्वारा नहीं, वरन प्रभु यीशु के लहू के द्वारा। फिर जब हम पढ़ते हैं पहला पतरस अध्याय 9, तो वहां पर भी ऐसा ही कुछ लिखा है कि हम अब रॉयल प्रीस्टहुड हैं, शाही राज पदधारी हैं। कहने का मतलब पतरस यहां पर कह रहा है कि अब हम सब मसीही में प्रीस्टहुड हैं, हम सब याजक हैं, हम खुद सीधा पिता के पास जा सकते हैं, हमें मूसा की जरूरत नहीं है, हमें किसी याजक की जरूरत नहीं है, हमें किसी और की जरूरत नहीं है, वरन प्रभु यीशु ही हमारा मूसा है और उसके थ्रू हम पिता के पास पहुंच सकते हैं। और ये अधिकार हमें मिला है प्रभु यीशु की मृत्यु के द्वारा। दूसरी तरफ, दूसरी तरफ Catholics हैं जो कहते हैं कि confess your sins to the priest and he will take it to the father, then you will be forgiven. Catholics ये मानते हैं कि आप अपने पापों का अंगीकार किसी प्रीस्ट के सामने करें और वह आपके पापों को लेगा और पिता के सामने जाएगा और आप माफ़ी को, आप क्षमा को पा सकते हैं। या फिर वो, वो ये भी मानते हैं कि मरियम के थ्रू जीसस के पास हम जा सकते हैं। लेकिन सच्चाई ये है कि अब हमारा बिचवई मूसा नहीं है, कोई प्रीस्ट नहीं है या कोई और इंसान नहीं है, वरन सिर्फ प्रभु यीशु ही है। That's it. पहला तीमुथियुस अध्याय 2 वचन 5 में लिखा है, क्योंकि परमेश्वर एक ही है, क्योंकि परमेश्वर एक ही है और परमेश्वर और मनुष्यों के बीच में भी, परमेश्वर और मनुष्यों के बीच में भी सिर्फ एक ही बिचवई, बिचवई यानी मीडिएटर, एक ही मीडिएटर है, अर्थात मसीही यीशु।
तो ये था एक तीसरा बहुत बड़ा डिफरेंस। अब चौथा, चौथा डिफरेंस है पर्गेटोरी को लेकर। अब सभी लोग मरने के बाद डायरेक्टली परमेश्वर की प्रेजेंस में नहीं जा सकते हैं पर्गेटोरी के अकॉर्डिंग, इस कैथोलिक बिलीफ के अकॉर्डिंग। वह कहते हैं कि सबसे पहले उन्हें इस जगह पर जाना पड़ेगा जिसका नाम है पर्गेटोरी, वहां पर जाना पड़ेगा और यहां अपने गुनाहों से पर्ज, पर्ज करना पड़ेगा। कहने का मतलब कि शुद्ध होना पड़ेगा, पर्ज मतलब शुद्ध होना। और यहीं से हमारा फिफ्थ पॉइंट स्टार्ट होता है। फिफ्थ पॉइंट है कि प्रेयर्स फॉर द डेड, मरे हुओं के लिए प्रार्थना। मतलब कि यहां पर जो Catholics हैं वो ये मानते हैं कि हम जो जीवित हैं हम पाप में मरे हुए लोगों के लिए दुआ कर सकते हैं और हमारी दुआएं, हमारी दुआएं, अ, इनका जो स्टेटस है उसे बूस्ट करेगी कि वह सदा की ज़िंदगी परमेश्वर की प्रेजेंस में, उसकी हुजूरी में गुजार सकें। अब Catholics सिर्फ मुर्दों के लिए ही प्रार्थना नहीं करते हैं। नंबर छः, वह मुर्दों से भी प्रार्थना करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, वह मरियम के आगे, पौलुस के आगे, पतरस के आगे और जो भी कैथोलिक सेंट हुए हैं उनके सामने, उनके आगे प्रेयर्स करते हैं। प्रोटेस्टेंट, दूसरी तरफ जो प्रोटेस्टेंट है वह किसी इंसान के आगे नहीं वरन सिर्फ और सिर्फ प्रभु यीशु के आगे ही प्रेयर्स करते हैं, जो कि हमारा सेवियर है और इकलौता मीडिएटर है। जैसे, जैसे पहला तीमुथियुस अध्याय दो वचन पांच में संत पौलुस कहते हैं कि हमारा एक ही मीडिएटर है, कोई और नहीं, कोई दूसरा नहीं। तो ये था सिक्स नंबर। अब जो सातवां डिफरेंस है वो, वो है, अ, ट्रांससब्सटेंशिएशन को लेकर। अब ये ट्रांससब्सटेंशिएशन क्या है? इसका मतलब है कि जो प्रभु यीशु का ब्लड है और जो उसका, अ, मांस है वो लिटरली एक्चुअल में, असल में ब्लड बन जाता है और मांस बन जाता है। ये कैथोलिक मानते हैं। लेकिन जो बिब्लिकल व्यू है, जो पौलुस ने बताया था, वो है कि ये एक सिंबल है, ये एक सिंबल है प्रभु यीशु के लहू का और प्रभु यीशु के बदन का, ना कि एक्चुअल बदन, ना कि एक्चुअल लहू। तो ये हैं कुछ, अ, मेन डिफरेंसेस जो हम देख सकते हैं कैथोलिक और protestants के बीच में। सात मेन डिफरेंस और चार मैंने, अ, एग्रीमेंट्स भी बताए जिनके ऊपर हम सहमत होते हैं। बहुत से लोग पूछ रहे थे कि इन दोनों के बीच में अंतर क्या है, Catholics में और प्रोटेस्टेंट में। तो इसी चीज़ को थोड़ा क्लैरिफाई करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया ताकि हम सब लोग समझ सकें कि वाकई में जो कैथोलिक बिलीफ है वो क्या है और जो प्रोटेस्टेंट बिलीफ है वो क्या है। So I hope this video helps you और आपको बहुत इन्फॉर्मेशन मिली होगी इस वीडियो के थ्रू। तो अगर आप इस वीडियो से कुछ सीखे हैं, कुछ जाने हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को और भी हमारे भाई बहनों के साथ और भी अपने रिश्तेदारों के साथ शेयर जरूर कीजिए। May God bless you all. See you again.